दोस्तों ये जो Intel का आपको प्रोसेसर मैं दिखा रहा हूँ, ये Intel core i five twelve generation का प्रोसेसर है। ये ओरिजिनल प्रोसेसर है। कैसे आप फाइंड आउट करोगे कि आपका जो ये प्रोसेसर आपने लिया है ये ओरिजिनल है या कंपनी का ओरिजिनल है या रिफर्बिक है, क्योंकि आजकल रिफर्बिक का भी मार्केट बहुत तेज़ी से पकड़ा हुआ है। तो देखिए यहाँ पे आपको पूरा इसकी serial number, cash number, batch number और यहाँ पे देखिए सब लिखा हुआ रहता है और इससे आप फाइंड आउट कर सकते हो कि आपका जो प्रोसेसर है, आपका जो बॉक्स है वो ओरिजिनल है। देखिए यहाँ पे सब कुछ एकदम क्लियर Intel कंपनी के तरफ से भेजा जाता है। यहाँ पे देखिए core i five twelve generation का ये प्रोसेसर है, इसका बैच नंबर है, इसके सारे डिटेल्स यहाँ पे दिए होते हैं। बॉक्स पूरा ओरिजिनल सील पैक होता है। आप कहीं पे भी आपको इसको आप किसी तरीके से आप इसको खोलना थोड़ा सा मुश्किल है। आपको देखिए यहाँ पे ये प्रोसेसर दिख रहा है, ये प्रोसेसर है जो कंप्यूटर के हर एक पार्ट्स में लगा हुआ होता है और यही सबसे महंगा चीज़ होता है आपके पूरे कंप्यूटर सिस्टम का। ठीक है, देख लीजिए ये पूरा आपका देखिए ये प्रोसेसर है कोर आई फाइव देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है और इसकी सील भी बहुत परफेक्ट की हुई होती है और इसके सील के वजह से ही आप इसमें कोई दूसरा सील पैक नहीं कर सकते हो, क्योंकि इसकी जो पैकिंग होती है वो कंपनी से फिटेड देखिए ये पैकिंग होती है। यहाँ पे देखिए ये, ये जो सील लगा हुआ है ये ओरिजिनल कंपनी का जो सील होता है वो है और यहाँ पे पूरा डिटेल्स दिया हुआ होता है। अगर आपको इसमें कुछ भी प्रॉब्लम ऐसा लग रहा है तो आप इसमें जो सपोर्ट नंबर दिया हुआ है आप इसको सपोर्ट कर सकते हो या इसको आप मेल कर सकते हो। तो आप अगर जो रिफर्बिक प्रोसेसर मिल रहा है और ये ओरिजिनल प्रोसेसर ये है दोस्तों, तो इसको अच्छी तरह से आप इसको देख लीजिए, क्योंकि यही आपके कंप्यूटर का इम्पोर्टेंट पार्ट्स होता है और इससे ही आपको फाइंड आउट पता चलेगा कि आपका जो प्रोसेसर है वो डुप्लीकेट प्रोसेसर या पायरेटेड या कॉपी नहीं है या रिफर्बिक नहीं है। और देखिए इसकी सील एकदम पूरी पूरे बॉक्स की आप सील देख लेंगे तो अगर कहीं से खुला रहेगा तो आपको दिखने से ही पता चल जाएगा कि ये जो प्रोसेसर है इसमें कुछ तो झोल किया हुआ है, कुछ तो गड़बड़ है। लेकिन आप देखिए इस पैक में आपको सब कुछ सील साफ चारों तरफ से आपको ये सील आपको दिखेगा। ये सारे सील जो दिख रहे हैं आपको, ये सभी सील आपको दिख रहा है और सब पैक होता है, पूरा बॉक्स पैक होता है। ये Intel का जेन्युइन ट्वेल्व जनरेशन प्रोसेसर है कोर आई फाइव।
अब देखिए यहाँ पे इसके जो एल जी नंबर लिखे होते हैं इसमें भी अलग अलग अगर कुछ भी प्रॉब्लम्स आपको आता है, देखिए यहाँ पे जो इसके पैक है ना, पैक को अगर एक बार ओपन कर दोगे तो दूसरी बात उसको लगाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो आप इसको अगर कुछ भी प्रॉब्लम आता है, कुछ डाउट है, तो आप सीधा आप Intel के साइट पे जाके चेक कर सकते हो और वहाँ से सपोर्ट ले सकते हो दोस्तों। Thank you.